सो हे गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अगर अपने फ़ोन नंबर पर recharge kar rhe the पेटीएम के थ्रू या फिर गूगल पे के थ्रू या फिर Phonepe के थ्रू, किसी भी प्लेटफॉर्म के थ्रू आप अपने फ़ोन नंबर पर recharge kar rhe the और आपके फ़ोन नंबर का एक या दो डिजिट गलत हो जाता है और किसी दूसरे नंबर का आपका रिचार्ज ट्रांसफ़र हो जाता है, तो आप उस रिचार्ज को कैसे रिवर्स कर सकते हैं, मतलब कैसे रिफंड उसका ले सकते हैं वापस कर कर रिचार्ज को, जो कि आज की इस वीडियो में आपको फुल डिटेल बताऊंगा। ये रिचार्ज का आपका रिफंड होगा या फिर नहीं होगा, जो भी कंफ्यूजन आपके मन पर है, सभी डाउट्स आपके क्लियर होंगे इस वीडियो में। आपको गारंटी देता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दूसरी वीडियो इस टॉपिक पर देखनी नहीं पड़ेगी, because सभी डाउट्स आज की इस वीडियो में आपके क्लियर करने वाला हूं। सो वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी, इस वीडियो को लाइक कर कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। So without wasting any more time let's get started. तो गाइस, सबसे पहले तो ये जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है, जिस प्लेटफॉर्म से आपने रिचार्ज किया था, लाइक Phonepe, गूगल पे या फिर पेटीएम, किसी से भी आपने रिचार्ज किया था या फिर और भी किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से आपने रिचार्ज किया था, तो उस एप्लीकेशन की जिम्मेदारी होगी, मतलब उस एप्लीकेशन के थ्रू आप अपना रिफंड ले सकते हैं या फिर आपको कहीं और से रिफंड लेना पड़ेगा। अब गई जो एप्लीकेशन होते हैं जिनके थ्रू आप रिचार्जेस करते हैं, लाइक मैंने आपको जैसे कि बताया गूगल पे, Phonepe, पेटीएम, गाइस ये एक प्लेटफॉर्म होते हैं, इनका सिर्फ काम होता है कि जो भी आपने रिचार्ज किया उस रिचार्ज को डायरेक्ट आपके जो भी अमाउंट का रिचार्ज आपने किया है वो रिचार्ज को डायरेक्ट ऑफिशियली साइट पर पहुंचा देना और उधर से जैसे ही रिचार्ज कंफर्म हो जाता है फिर ये एप्लीकेशन पर आपको सक्सेस का मैसेज देखने को मिल जाता है। नहीं कंफर्म होता तो फील्ड का ऑप्शन दिखा देंगे। तो इससे आपको बात समझ में आई गई होगी कि जो अथॉरिटी होती है वो मालिक की होती है, ना कि ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को होती है, because ये कुछ कुछ कमीशन में अपना काम करते हैं और इनके पास में कोई अथॉरिटी नहीं होती रिफंड करने की। तो अगर आप ये कंफ्यूज्ड है कि भाई मैंने Phonepe से किया था, फिर गूगल पे से किया था या फिर किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से किया था, आपने जिस भी प्लेटफॉर्म से रिचार्ज किया है तो उनके कस्टमर केयर से आप कॉल करते हैं या फिर कुछ भी आप चैट पर बात करते हैं तो उससे आपको कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा, because वो एक प्लेटफॉर्म है और आपको रिचार्ज कर कर देते हैं, तो उससे बिल्कुल भी आपका रिफंड नहीं होगा। अगर आप काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं कि भाई मैंने गूगल पे से किया था, अब गूगल पे के कस्टमर केयर से कॉल लगाकर बोलता हूँ गलत रिचार्ज हो गया रिफंड कर दो, तो वो कभी रिफंड करेंगे नहीं, because उनके पास कोई अथॉरिटी नहीं होती कि आपका रिफंड कर सकते। बात आती है कि सॉल्यूशन आपका कहाँ से निकलेगा। अब गाइस जैसे कि आपने जियो पर रिचार्ज किया था, अब पेटीएम के थ्रू किया था, तो पेटीएम का तो बात अलग हो गया। अब डायरेक्ट आपको जियो के कस्टमर केयर को कॉल करेंगे, उधर से आप बोल देंगे कि सर मेरे गलत नंबर पर रिचार्ज हो गया था और मैंने पेटीएम एप्लीकेशन के थ्रू रिचार्ज किया था या फिर गूगल पे एप्लीकेशन के थ्रू रिचार्ज किया था। आपको उनकी ट्रांजैक्शन आईडी बस वगैरह बता देनी है अगर बोलते हैं वो। वैसे तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस आपको बताऊं कि रिचार्ज रिवर्स नहीं होता जियो में, जियो में और एयरटेल का भी मैं अभी बता रहा हूँ कि क्या कैसी कंडीशन आपको देखने को मिलती है, बट जियो का पर्सनली एक्सपीरियंस बता रहा हूँ because मैंने 600 कुछ का रिचार्ज किया था अपने जियो नंबर पर और मेरे गलत नंबर पर रिचार्ज हो गया था और साथ में मैंने जियो के कस्टमर केयर से बात किया, उनके सीनियर टीम से भी बात किया, उधर से मुझे जो सॉल्यूशन मिला वो क्लियर कट उधर से मना कर दिया गया था कि सर ऐसी कोई हमारे पास रिवर्सल का कोई ऑप्शन ही नहीं होता कि हम आपके रिचार्ज को रिवर्स कर सकें, मतलब रिफंड कर सकें आपका अमाउंट। तो उधर से हमारे पास कोई भी ऑप्शन नहीं होता, डायरेक्ट मुझे क्लियर कट बोल दिया गया था। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा, कितना भी आप परेशान हो जियो पर आपका रिफंड नहीं होगा। और साथ में गाइस एयरटेल की बात कर लें, सो गाइस एयरटेल में अगर आपका गलत नंबर पर रिचार्ज हो गया है तो एयरटेल वाले भी क्लियर कट बोल देते हैं कि आपका रिचार्ज रिफंड नहीं होगा। बट मेरे कंडीशन में क्या होता, आज से मैंने दो साल के आसपास हो गए हैं मुझे रिचार्ज किए, गलत नंबर पर एक रिचार्ज कर दिया था। मैंने एयरटेल कस्टमर केयर को कॉल लगाया, उनके सीनियर टीम से बात किया, उन्होंने कंप्लेन रेज किया कि मुझे सात से पंद्रह दिन के आसपास मेरा रिफंड आ गया था। आप काफ़ी भाई बोलेंगे भाई गलत इन्फॉर्मेशन आप शेयर कर रहे हैं, पर्सनली एक्सपीरियंस था इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ। वैसे तो मैंने आपको सबसे पहले क्लियर बोला कि एयरटेल वाले भी आपको क्लियर कट बोल देंगे कि आपका रिफंड नहीं होगा, बट दो साल पहले की बात बता रहा हूँ, पहले शायद होता हो, अभी शायद बंद हो गया हो, बट पहले की बात बता रहा हूँ, मेरा रिफंड हो गया था, जो कि मैंने वन फिफ्टी फाइव रुपीज़ का रिचार्ज अप्रॉक्स किया था ऐसा ही कुछ, और मेरा रिफंड हो गया था सात से पंद्रह दिन के बीच में। बट अभी आप अगर कॉल करते हैं एयरटेल के कस्टमर केयर को, वो क्लियर कट बोल देते हैं कि आपका रिफंड नहीं होगा, बट आप ट्राई कर सकते हो, शायद हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात है, वैसे होने वाला बिल्कुल भी नहीं है। एंड we आई की बात करें तो वी आई पर भी बिल्कुल नहीं होता रिफंड, और बी एस एन एल की बात करें तो बिल्कुल भी नहीं होता उन रिफंड। तो क्लियर कट बोलने की बात है कि अगर आपका गलत नंबर पर रिचार्ज हो गया है तो आपके टाइम खराब करने से कुछ नहीं होगा, आपका रिफंड नहीं होगा, बट ट्राई कर सकते हो कस्टमर केयर को कॉल लगाकर, शायद आपका एक परसेंट हो जाए, नाइन्टी नाइन परसेंट बिल्कुल भी आपका नहीं होने वाला। एंड इसके साथ साथ बात कर लेते हैं, अगर आपने किसी भी रिटेलर से रिचार्ज कराया है, अब उस कंडीशन में आपका रिफंड हो सकता है। अगर आपने रिटेलर से रिचार्ज कराया है, लाइक जियो का अगर आपने किसी भी रिटेलर से रिचार्ज कराया है, अब गलत नंबर पर आपका रिचार्ज ट्रांसफर हो गया, रिटेलर आपकी रिचार्ज को रिफंड करा सकता है, रिवर्स करा सकता है। उनके पास एक ऑप्शन होता है जियो पर, आपको जियो पॉस प्लस एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है जो कि रिटेलरों को दिया जाता है, और उस एप्लीकेशन में एक ऑप्शन होता है रिवर्सल का। उस रिवर्सल के ऑप्शन पर जैसे ही वो क्लिक कर दें तो जो भी रॉन्ग नंबर पर रिचार्ज हो जाता है तो वो रॉन्ग नंबर डालेंगे, एंड इसके बाद जो ऑर्डर आईडी होती है वो भी आपको डालनी पड़ेगी, एंड इसके साथ साथ आपको ओटीपी भी फिलअप करनी पड़ेगी। अब ओटीपी सबसे बड़ा टास्क हो जाता है, अब जिस भी बंदे के में रिचार्ज पहुंचा होगा तो ओटीपी उससे पूछना पड़ेगा आपको, जब ओटीपी वो बताएगा तब ओटीपी सबमिट होगा, तब आपका रिचार्ज रिवर्स कर पाएंगे वो रिटेलर भी। रिटेलर के पास भी ओटीपी के बिना कोई भी ऑप्शन नहीं होता कि आपका रिचार्ज रिवर्स कर सकें। बट अगर आपको ओटीपी मिल जाता है, आपने किसी फैमिली मेंबर के गलत नंबर पर रिचार्ज कर दिया है, तो वो फैमिली मेंबर से आप पूछ सकते हैं भाई ओटीपी बता दीजिए, आपके नंबर पर गलत रिचार्ज पहुंच गया है, तो वो आपका रिफंड हो सकता है। बट अगर वो ओटीपी नहीं मिलता तो आपका रिफंड नहीं होगा जियो पर। और यही हम गाइस बात कर लें एयरटेल पर, तो एयरटेल में एक मित्रा नेम का एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है, ओनली रिटेलरों के लिए ही एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है, जो कि ऑफिशियली एयरटेल की तरफ से एप्लीकेशन देखने को मिलता है। अब इस एप्लीकेशन पर भी आपको रिवर्सल का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट इस पर कोई भी ओ वगैरह देखने को नहीं मिलता, क्योंकि एयरटेल में काफ़ी ज़्यादा बेस्ट देखने को मिल जाता है। रिटेलर अगर चाहता है तो आपका रिचार्ज रिवर्स हो जाएगा अगर गलत नंबर पर आपका पहुंच गया है, बस ऑर्डर आईडी आपको देनी है एंड आपका जो रिचार्ज है वो रिवर्स हो जाएगा। बट एक कंडीशन आती है, अगर रिटेलर ने एयरटेल मित्रा एप्लीकेशन से ही रिचार्ज किया होगा तभी वो रिवर्स कर सकता है, बट अगर कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से किया होगा तो बिल्कुल भी रिवर्स नहीं हो पाएगा। तो एयरटेल के कंडीशन में ये देखने को मिल जाता है। वीआई की बात कर लें गाइस, वीआई पर भी आपको स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन देखने को मिल जाता है, रिटेलरों के लिए ही देखने को मिलता है। अब उस एप्लीकेशन पर भी रिवर्स का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, उस पर क्लिक कर कर आप रिवर्स उसका भी रिचार्ज कर सकते हैं। ऐसा ही कुछ बीएसएनएल में भी आपको देखने को मिल जाता होगा। बीएसएनएल का मुझे कंफर्म पता नहीं है, बट जरूर मिलता होगा उस पर भी रिवर्स का ऑप्शन। कहने की यही बात है कि अगर आपने गूगल पे Phonepe एप्लीकेशन से रिचार्ज किया है तो बिल्कुल भी आपका रिफंड नहीं होगा, जीरो परसेंट चांसेस हैं कि आपका रिफंड हो। आप मत परेशान होना, अपने टाइम को मत खराब करना। तो यही इस वीडियो का मकसद था बनाने का कि आपको क्लियर कर सकूं कि रिचार्ज वापस होता है या फिर नहीं होता, जो कि आज की इस वीडियो में आपको डिटेल्ड प्रोसेस बता दिया है। वीडियो ना तो को लाइक कर कर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching guys.